लोकसभा चुनाफ का अब सिर्फ एक चरण बाकी है जोर शोर से चुनाफ रचार चल रहा है यूपी के पूरवानचल की 13 सीटों में इसी चरण में मद्दान होगा और इसी में एक सीट है देवरिया यहां सीधी लड़ाई बीजेपी बनाम कॉंग्रूस की दिखाई दे रही है हमारे सेयोगी रणवीर की राउंड रिपोर्ट देखे है बिहार की सीमा से सटा है पूरवी उत्तर पुदेश का देवरिया जिरा देवरिया शब्द का अर्थ होता है वह जगे जहां देवता रहते हैं। इसी जिले में देवरहा बाबा ने आश्रम बनाया था। सातमें और आखरी चरण में जिन सीटों परमत्दान होना है उनमें एक सीट देवर्या भी है। का एक राजनेतिक इतिहास है और इस इतिहास की लड़ाई के बीच में देवर्या में मुद्दा विकास का है। कि युवाओं के लिए बहुत आवश्यक है कि यहाँ वरोजगार है अब जैसे यहाँ पर भी मैंने ही हमारे हनुमान राहुल मनी का एक कॉल सेंटर खुलवाया है दो सुबीस लोग यहाँ काम कर रहे हैं या मलती यादव का एक अचार की फैक्ट्री है उसमें सौ महिलाई का कर रहे हैं उसमें जो हनुमत शक्ति जगी यहाँ पर वह एक प्रातिमिक्ता है दूसरा महिलाओं का उत्थान मेरी दो बेटिया है तो शायद इसले मैं और बहुत सुख रहता हूं इन सब चीजों के लिए मैंने यहीं सी गाउं में उनका उपनेंस संसकार कर आया था दस सा है कि यहाँ पर गाउं में लोग संस्क्रित बोलते हैं और उसे के साथ साथ मैं विश्यकर्मा भगवान पर बहुत फोकस कर रहा हूं क्योंकि अगर निर्मान के अश्ट देरता वह हैं तो कैसे हम लोग निर्मान की भावना से आगे बढ़ें यह मेरी सोच है लेकिन आपकी भिड़न जिस व्यक्ति से है वो बड़े यहां के अनुभवी नेता है अखिलेश जी समानित भी हैं विधायक भी रह चुके हैं तो इंडिया अलाइंस इस बार ठककर दे रहा है लेकि इंडिया अलाइंस में जो नेता उतारे गाए हैं दो बार पिश्ली बार विधान सभा का चुनाव हा रहे हैं और पिश्ली बार तीसरे नंबर पर आये थे तो जब आप बोलते हैं कि बड़े अनुभवी नेता है किस प्रकार का अनुभव होता तो चुनाव जीतने के लिए अनुभव चाहिए न अब आप टेलिविजन पर डिबेट तो कोई भी कर सकता है यह हैं और फ्रक पर चुनाव में किक अंचे एथ मौत्य है क्वी स्क्थन कर्से को लिए हमारा लख़ए टो बनाने के लेड़े हैं हम लोग राष्र को बनाने के लिए चल गणे हैं तो बीनुगे जिंदा बाद पर सब 1 पर अपने प्रदेश प्राव जिखो नख बानाना उसरी बीजेपी विकास के दावे करती है वहीं कॉंग्रेस के राश्च्टी प्रवत्तो और पूर विदायक खिलेश पताब सिंभ बीजेपी के विकास के दावे को घलत बताती है मैं दिवरिया के साथ जो बीजे पी ने दगा किया है जो अत्यचार किया है जो देवरिय regard 1964 किया है कि कराइम किया thingRay a के दिया है जूटे वादे किये जूटे सिलनेस किये हैं ऐसे कुछ आरोफ वो लगा रहे हैं कि भाई टीवी पर डिवेट कर लेने से कोई बहुत नेता नहीं हो जाता है यह तो इसका कोई हम जवाब नहीं दे सकते क्योंकि हम यह विधायक रहे हैं हम को लोगों ने परखा है हम नहीं ही फार विदान सवा से लेकरकि दे वर्याथ तक कालेज मेल आया किसी से पूछ लिएंग अ हैं रिए-लिए में है के लिए के बद्शे बारा के बालान करते हैं दूसरे जीलों में बड़े सबर गार करके पढ़ने करने के रिए मैं है Oh देवरिया लोकसभा सीट पर 17,30,000 वोटर्स हैं और यहां जातियों और धर्म के जो अनुमानी ताकड़े हैं उसमें लगबख 50 फीसदी पिछड़े वर्क की आबादी है वहीं 20 फीसदी सवर्ण है जिसमें बहुतायत ब्रामनों की है 15 फीसदी दलित और बाकी 15 फीसदी मुस्लिम आबादी है ऐसे में जाती और धर्म की इस लड़ाई के बीच में एजिंडा विकास का है और हर कोई कह रहा है कि देवरिया में या तो विकास हुआ है और विपक्षी कह रहे हैं कि देवरिया में विकास नहीं हुआ मेताओं के दाओं के बीच आखिर देवरिया के लोगों के मुद्दे क्या है हमने उनका मन खंगालने की कोशिश की राहूल गांधी अखिलेश यादो के लहर है कि मोदी जी के लहर है पंजग दो लोगों तब देखी के कर किसमत जाला आप लोग का सोच रहिए शुच में बताइए ने ने हम नहीं हम पूच रहें आपसे किसकी सरकार अच्छी थी कॉंगरेस की कि भाजपा की कि मोन थे इन देटा पेंसन देता खेतेक पैसा देटा रासन देता आपन लहीं कर लिए नाई देता अगर वर अगा भाई वाग में देता न के माऍव भाई ब्वाइड वाई देता नौ नहीं मुदी नहीं कि अगाज़ देता नौ और मौईना एक हजर पैंसन देता नौ रासंदेता नौ खाता निजया नमघ या दिये लेवाना नौ जो डिए यह पहले सरकार थी तो नहीं मिल रहा था राउल गांदी कहा रहे हैं कि हमारी सरकार आएगी तो हम एक लाक रुपे डालेंगे महीना ये गलत है ये गलत है ला हुआ अरुन सरकाफ़ आए नहीं है तो गलत कैसे मा अरुसरे राय लाटेंस नहीं कर पाएगे लुए प्रू सुटरयल लुत Wi इंडिया अलाइंस आ गया है अखिलेश राहूल की जोड़ी बन गई नहीं होगी विखर जाएगी बाजपा फीर आएगी पता है सब अरहे सारे लोग जितने अड़के हैं पूछिए वोटर हो तो कह रहे हैं सही है कों जीत रहा है बाजपा जीतेगी और कों जीतेगी कोई श आगे पर ऐसा नहीं है कि सब खुश है कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्हें लगता है कि सरकार ने संतोश जनफकाम नहीं किया पर नाम है राम ध्यान तापका ध्यान कहा चुनाव के रही है है क्टा महाल चुनाव का महाल बता दिए हमारे तरफ से भाजपा जा रही है जा रही है डंका पर जीत तिया समझ गए आज इतने बुद्ध जीवी समझदार लोग परदान मंतिर को नरेंद मोदी के सिवा दूसरे को नहीं चुनेंगे जो समझदार होगा थोड़ा सा बें दिमाग होगा नहीं नेटा नहीं है किसान है पत्रकार है राक्टिय सुराच्छा भी देख लिजिए गुंडा कंपनी देवरिया कंदर कोई नहीं है लोग बेरोज़िगार है कोई पाल्टी या कोई कंपनी नहीं खुलाए यहां लोगों को मैदूरी नहीं मिलता है बाट-पकराई है आब इन तक तो नहीं हुआ है दस साल में को चौदा मिल था देवरिया कंदर सुगर मिल सारी बंद कुछ कम नहीं हुआ आरे कानेक मतलब है की साथा धिया कारा वहनु में अन्यरों हेल वार्ट एक रास्था वी सुथ नहीं मना था घर अब हो गया आ एक दम हो गया चलिए गावों में सड़क देखिए चाचा सही कह रहे हैं कि बहुत काम हुआ दे दस साल में सरकार है भाजपा की कोई काम हमको दिखला दे चाचा कोई काम हुआ हो आज यूवा बेरोजगार है सबसे बड़ी चीज बेरोजगारी मुद्दा है आप बताए क्यों लीख हो जा रहा है यह प्रश्ट पहला विससे हैं जवाब यह है तो हमने एक बात आप से बता दिया सतर साल कांग्रेस रही आखिलेस भी रहे हैं कौन फेक्टरी खुल गई देवरिया में तू कह रहा है रोजगार तो है नहीं पेपर लीख हो जा रहा है अचा पहल लीखाय पांड़ की यह दो सत्तार साल में किये हैं क्या क्या हुआ क्या क्या है राम मंदिर मना ही यह 377 धारा लाग फत्में हो गया है महारा जी खाह बता हिए हमको समझाओ जर्हां से तीन सु सत्तर से आप लोग को इने लौग क्या है ऊव्ड हो proposed लाब हो ऊई है लाब हम नो लाब है तीन सु सत्तर से आपको इस अधर से खुश राम मंद्र बनगें इससे खुश है अंधिजी काम करते हैं बढ़िया काम करते है रहुल गांदी ने इतना करते थे अखिलेश की सरकार भी देखे होंगे तो अखिलेश के सरकार में तो कोल गुंड़ा ही था अब की पार 400 के पार नरंद मोदी वजय क्या है वजय इसलिए कि अभी तक ऐसा कोई ऐसा नेता नहीं हुआ जो युवाओं के बारे में महिलाओं के बारे में पूरे देश के बारे में पूरे भारत के बारे में ठीक है सूचे यह कह रहा है कि युवाओं के बारे में पाड़े नहीं सोचती है युवाँ है क्या कहा रहा है रोजगार नहीं है नोक्री नहीं है नोक्री और रोजगार तो बहुत है लेकिन पेपर लिख हो जा रही है पेपर लिख होना वो अलग की बात हो गई पूजी पतियों के सरकार यह आप पांच किलो रासन ले रहा है आपको लड़का भविस्ट बन जाएगा पांच किलो रासन में पांच किलो रासन से भविस्ट तो नहीं बनेगा लेकिन लोगों का पेट तो भर रहा है कांग्रेश के सरकार में भुक मरीती बनिया था कम से कम लोग जीतो रहा हैं अपने आत्म निरबर तो हो गाए हैं अपने बल्बूते पर तो जी रहा है ओड़ी तो भूच दोनों लोग अलग अलग कह रहे है यह करे बहुत काम हुआ है बाघ्पा में कहरे एक दम राजभा जंता नराजभा जाता बाइब बाइब आई तो भाज़पा के लोग नाराज़गी के लिए अप जयादा जनका है सरकार काम कैसा की है सरकार के इती अच्छा नहीं के लिए जनका को हाता कि मोदी जी से बार बार को हाता कि वायी बैलट पेपर से ओट कर अवा जाहि इबी अमशीन ना है पाइब कर से्वारade टेल में हर्फ से काड़ी में मकिन और तरी लि चुनि darkest ना तरी कंग्रेस जित जाता dar सुनि मोदी से कौल है अच्छा सो जासी आता है जिख रही है को यह कवगूज से Dem कांग्रेस जीत को लगाने की कोशिश में वहीं कांग्रेस यहां एक बार फिर वापसी के लिए एरी चोटी पाश जोर लगा रहे हैं लेकिन जीत की चावी थो चंता के हाथ में देवरिया में जितनी मुँ उतनी बात हैं कुछ के हिसाब से पिछले 10 सालों में देवरिया ने बहुत विकास किया लेकिन कुछ मानते हैं कि विकास के नाम पर सिर्फ और सिर्फ खाना पूर्टी हुए। ऐसे में कौन जीतेगा, कौन हारेगा इसका फैसला चार जून को होगा लेकिन दिवरिया से अच्छे ख़बर ये कि यहाँ पर लोग, एजिंडा विकास का मानते हैं। दिवरियास से अपने सहयोगी विनोध रिवेदी और कैमरपसन राश गुपता के साथ रनवीर एंडी टीवी इंडिया के लिए